हेलो फ्रेंस विल्केम टू मुचिन के वियस शुरू करेंगे प्रेक्टिस्ट फॉर विहार शिक्षिक भरती 2023 जिसके अंदर हम डिसकस करेंगे सूबर 20 कुश्चन जो आपके साइंस और ईवियस से रिलिटिड होंगे अब इस 20 कुश्चन में आप देखेंगे कि अगर आपक आपको बस कीप और रिविजन करते रहें तो आपको जो भी कॉंसेप्ट या जो भी टॉपिक में आपकी गलतियां हो रही है वह आपको थोड़ा सा एक्स्ट्राइफंट देखें रिवाइस करना पड़ेगा टाइम कम है समय कम है नंबर आपको बिल्कुल नी छोड़ने है एक नंबर आपके लिए इंप्पोर्टेंट चलिए शुरू करते हैं लुक्स कोशन क्या है पहला कुशन क्या है कि निम्लिखित याँनरिकित में से कौन सा अध्वनशिल पदारता यूर्ण कौन सा ऐसा पदारत है जो दहनशील नहीं है यह जलता नहीं है लकड़ी है क्या कोईला है क्या यह पेट्रोल यह न में से कोई दो यह न में से कोई नहीं है अब अगले गोशन यह बढ़ जाते हैं लकड़ी का जलना किस प्रकार के देहन का उधारण है अब लकड़ी का जलना एक प्रकार के देहन का उधारण है क्या यह मंद दहन है यह विस्पोर्ट है स्वता दहन है इन में से कोई दो यह नहीं है अब दोको हर चीज़ का जलना यह पदारत का जलना भी अलगले प्रकार स होता है इस से लकड़ी का जलना हैं अब लकड़ी का जलना हैं यह आपको पता होना चाहिए, लकड़ी का जलना मंद धहन कहलाता है, cycend, मंद धहन कहलाता है, money क्रिया के लिए इन्यम्द में से कौन सी शर्ट आविた the in यानि दहन की क्रिया के लिए जो दहन है फ्लेम के प्रॉसस के लिए जलने के प्रॉसस के लिए किसी पदार्थ के जलने के प्रॉसस के लिए सबसे आवेश्चक चीज क्या है सबसे अवश्क चीज क्या अधहन शिल पदार्थ की उपस्थिती है पदार्थ के जुलन दाप की प्राप्ति है वायों की अनुपस्थिती है यह अनमे से कोई दो यह अनमे से कोई नहीं आप यह चीज महसूस करेंगे कि जब भी कुछ चीज जलती है जलने से पहले वह हीट ह होती है तो पदार्थ का जलन ताप की प्राप्ति करना सबसे इंपर्टन यह सबसे बेसिक सर्थ अगर यह यह शर्थ पूरी नहीं हो रही है यह अगर प्रिक्वेस्ट चीज पूरी नहीं हो रही है तो चीजें नहीं जलेगी तो क्रिया जो है दहन की वह कब शुरू होती है जब पदार्त के जलन ताफ की प्राक्ति होती है, ठीख है, अगले कुशन गोर्बड़ आते, वह ताब जिस पर कोई पदार्त जलना शुरू कर देता है, उसको क्या कहते है, अब एक फ्लेम है यहां पर कोई भी पदार जलना शुरू हजाता है अब उसको क्या कहोगे उस स्टेज को क्या कहते है तो जलन ता आप कहते हैं ज्वाला कहते है जलन शील कहते है यह अन्मे से कोई दो यह अन्मे से कोई नहीं आप एचीज महसूस करेंगे कि जब भी कुछ जलना शुरू होती है तो वेक स्टेज पर आजती है वो स्टेज को क्या कहते हैं वो जो रणताप कहेंगे जो रणशीट कहेंगे जौला कहेंगे तक को यह थोड़ा से आपको क्यों क्या सä Confusion लगएगा, सारे के सारे शब्द लगबग लगबग एक जैसे लग रहेें पर आपको ध्यान रखना है, जलने से जनने के जलने के ताप से जलने तुरूंट अगला क्या है इंधन के ऊश्मिय मान का मात्रक क्या है क्या है अच्छा हर चीज का मात्रक होता हुथ जिसे केजी है जिसे ग्राम है लीटर है किलो मीटर है वैसे ही हमारा इंधन के ऊस्वेहाँ मान का पूछ जाए यहां नंके ऊस्मयाँ माने ऑन्न के लिधा पूछ रहा है ऑन रखना तो यह केजी में है यह केजी ऑनी किलो जूल दूनों में ही इसको मत्रक इसका मानते हैं तीक है इनन के खुष्विमान का मातर दूनों ही है किलो जूल भी है और केजी पी एक अगली बात करते हैं अगला कुछ्शन क्या कह रहा है मुव्बती की जौला का मद्द वाग कैसा दिखाई देता है अच्छा अब जौला जलती है जब ना फ्लेम जलती है तो फ्लेम के भी पार्ट होते हैं एक पार्ट दो पार्ट तीन पार्ट अब मद्द का पूछ रहा है यह मद्द का कौन सा घलता है आपने देखा होगा यह बहुत सिंपल है लाल है क्या पीला है यह हरा यह में से कोई दो यह में से कोई नहीं अब आप देखेंगे जब भी मुंबत्ती जलती उसका मद्य भाग हमेशा पीले रंका दिखाई देगा किस रंका पीले रंका तो ऑप्शन बी विल बी राइट अगले कुश्चन क्यों बड़े जाते हैं निम में से किसी इंधन का उश्मिय मान सबसे अधिक होता है अब उश या ला हाइड्रोजन दे सकता है LpG सकता है या न में से कोई दो जैन में से कोई नहीं कि जलने से जो उश्मिय मान परापत होगा अनर्जी सबसे आदा आपको हाइड्रोजन दे सकता है ठीक है इसलिए ऑफ्शन B विड़े शरी से लिएही इंधन के रूप में जगी देख चैनला का जलना हो सकता है पटाको का द्ध living से कोई नहीं चे सब्सक्राइब होता तो विसपोर्ट होने में एक सड्डन होता है फजले इसको हम बहुत करें यह जन्ना और के रूप में इसको कहते हैं पटाको का द्ध it इसका सही उधारन है ठीक है पटाकोगा द्वन इसका सही उधारन है कि पहले विस्फोट होता है फिर उसके आफ लग In तो यह हमारा जो है विस्पोट का एप्प्रोक्रियेट उधारण होगा निन में कौन जोलनशील पदार्थ है यह जलता नहीं है जोलनशील पूछा जिसमें आग नहीं लगती है इध्यान रखना यह जोलनशील कब बोल रहा है कब जोलनशील बोल रहा है तो option देख लेते हैं आज ळलनशील पदार्थ इन में से अब देख सकते हैं कोई भी जो है क्यों हो सकती है नहीं स style कलर यह कहां जिए लोह भशी कहां जलता है पत्थर भी कहां जलता है यह तीरे करद मेर्ट मेम सिदेलि उसकती है जलती आज एलन शील है मेल्ट हो सकती है पत्थर भी देखो मेल्ट हो सकता है लोहा भी देखो मेल्ट ही होता है और बर्थ भी मेल्ट ही होती है जलती नहीं है ठीक है तो यह एक लिक्विड फॉर्म में आ जाई की बट यह जो है फ्लेम नहीं पकड़ती आग नहीं पकड़ती यह ध तार हैं पांच नी रही करते हैं फिर कोई हाथ का हमेशा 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 तो क्या चाहिए जेयर, समाहबत करने को क्या कहते हैं अब वनों को समाप्त करना दोको वनको लगाना वनको लगाना एक तरीके से कहते हैं पुन्रा रोपन यानि कि आप करते हैं रिफॉरस्टेशन कर रहे हैं पुन्रा रोपन कहते हैं बट इसको कहते हैं समाप्त करने क्या कहेंगे तो क्या कहेंगे वनों मुरन कहे सिंपल ने तो कोई भी दे सकता है वागि वन ने प्राणी ब्रहारण तो होगा ना यह सेंचुरी वगहरा नैशनल पार्ट तो होता ही नहीं ठीक है आगे बढ़ जाते हैं कि जन्तु किसकी संख्या एक निर्धारित इस तरह से कम होती जा रही है तथा वे विलुप्त हो सकते हैं तो वे क्या खیलाते हैं ऐसे चन्तु कि बात कर एक गरा है जो विलुफ्त हो सकते हैं पर ठेसर बड़े गौर से देखना है आप और ने पराणी हो सकता पाल्तु तो जानवर कह सकते हैं पालतू जनतु ये संकर्ट सतनतु हो सकता है यह मैं से कोई दो यह अनमे से कोई नहीं अब आपको थोड़ा सा वीडियो पॉस्ट करके थोड़ा वीचार मंथन करना पड़ेगा तो कि यह थोड़ा को को यह क्लोस कॉल है यह एजी है बट कोशन समझना पड़ेगा को कोश्चन अगर समझ पाऊगे तो ही कर पाऊगे कोश्चन थोड़ा सा अलका सा थोड़ा लॉग है कि जन्तु जिनकी संख्या एक निर्दारिज इस तर से एक निर्दारिज इस तर है सो है डेड़ सव हजार उससे भी कम होती जा रही है और वो जल्दी ही समाव विलुप्त हो सकते हैं हुए नहीं हो सकते हैं उनको क्या कहो गया तो जाहिर से बात है दोगो वंड़ जी प्राणी तो कहो गया नहीं ए और बीम लोग जो है क्या होंगे कंफिस होंगे पालटू जन्तु है नहीं कि बाकि ये भी नहीं है और ये भी नहीं है तो इन दोनों सकते हैं और उनकी लिमिट जो इससे भी घट गए हैं वो कि अगले कोशन को बढ़ जाते हैं भारत में कुल बाग निरदारी छेत्र की संख्या कितनी है अब यह लेटेस्ट कुश्चन है अब ही रीसेंट तक जो है बाग के निरदारी संख्या पूछी जा रही है तो बहुत क्या से क्या 54 है या 4 इन में से कोई नहीं अब दी तो हो सकता नहीं है एक ही संख्या वी दौ संख्या तो हो नी सकती अभी आप टू डीट में भारत में 54 زander जो है बाक संख्ष्च09 छेत्र ठीक है कौन सेwydd्ड़ा संख्ष जयत्र हैनी और यह इसे ध्यान ररत कर दो होता है फिर आफिशिल ऊनाउंस होता है इसमें लगता है कि तो 54 व hm जो है नहीं वह न वह काफिर टाइम से हो रहा था होते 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 तब ही लंबा प्रोस चला गांब अब 55 पर बात चल रही है बड़ ऑफिशल यह भी 54 ही है 55 नहीं है तो 54 आप ध्यान रखना बाग संद्रख्षी छेत्र है अब यह कुर्षिन वो उसता 54 वा कौन सा है 54 वा कौन सा है यह कुर्षिन आप याद करके जाना 54 वा पूच सकता है तो दो तीन चीज आप याद रखना सबसे पहले नैशनल पार्क याद रख लेंड कितने हैं और लास्ट वाला कौन सा है या आपको मालूम ने लास्ट वाली कौन कौन से हैं और कितने कितनी संख्या में उपस्तित हैं ठीक है बढ़े अगले कुश्ण की ओर रहे हैं वनो मुलन का मुख्य कारण क्या है अब देखो वनो मुलन बतलब होता है आप पड़ चुके हैं कि वनो का समाख करना वनो को समाख क्या भवन निर्माण के लिए सड़क न सब्सक्राइब कहते हैं और कागफ सब्सक्राइब कर वशितले में एंब बतलब है प्रतिक आवास का वन्यपराणी संग्षन कि अब यत थोड़ा समझना ये थोड़ा समझना प्वस्टनी इसमें थोड़ा सब्सक्राइब प्रेभ्सक स्क्राम्स उसका जब अ算 हता है किसमें किया है किसमें टरीक से प्रोसेस है टनीक है उसको नाम किस से ओंसे इस इसको आप सोड़ना इसको आप रिसर्च करेंगे को जानेंगे पढ़ेंगे इस कॉंसेप्ट को तो बेटर कर पाएगे इसमें तीर तुक्का कोई करने इसके आंदर रवां पर जा도 होती है पर मनुष्छ जो है इंटर कर सकता है तो यह लग लग कंजर्वेशन वाले एरिये बना जाते हैं संड्रक्षण के लिए वन्द प्राणी के लिए इनको इनसटू में रखा जाता नहीं समझ मुझे अब इसको और रिसर्च करके अच्छ से पड़न सकते वह खेटर जिसमेर जनतू अपने प्राकरतिक उआवाज vari है उकल प्राकरतिख अवास में ही जन्तू को कंजर किया जाता है, सनरक्षीत किया जाता है तो उसको क्या कहते हैं? अभध्यारध कहेंगे, राश्ट मुद्यान कहेंगे चिडियागार कहेंगे यह नि मैंसे कोई दो यह नि मैंसे कोई नहीं बड़ा मज़दार कोश्चन है कि जन्तु को एक conservation याने कि संट्रक्षण प्रदान करा जा रहा है इसको हम अब ज्यारण कहेंगे तीक बड़ा जाते हैं कि गर्म ठंडे गर्म पिंड से ठंडे पिंड का उश्मा का स्थानांत्रन क्या जलाता है यह एक पिंड यह है अब गर्म पिंड से ठंडे पिंड में उश्मा का स्थानांत्रन गर्म से ठंडे में जब ऐसा उश्मा का स्थानांत्रन होता है उसको क्या चालन कहेंगे प्रेरण कहेंगे सन्वहन कहेंगे अन्मे से कोई यान्मे से कोई भी नहीं यह आपको बताना है अब आपको धान रखना है गर्म पिंड से ठंड अब देखो इस्थाई हल पूचा है क्या पुना चक्रण करना चाहिए क्या पुन्रा रोपड करना चाहिए वनों का जन्तु संट्रक्षण करना चाहिए या इन में से कोई भी नहीं अब देखो एक से अधिक हो सकता है, यह नए से कोई々 नहीं हो सकता या पिर यह चारों के चारों करें या तीनों के तीनों के तीनों करें क्या करें कर सकते हैं ठीक है हम के वल इसको छोड़ सकते हैं फ्राक्रति भी आप जो है टिक करें ठीक है अगला क्या है परियोगशाला ताप मापी के ताप पाठ पाठ्ञ की सीमा कितनी होती है 10 10 degree Celsius 35 degree Celsius 0 do francis ओप्रिंग में से कोई 2 या अधिक या इन में से कोई नहीं अब देखना 10 degrees to 100 degrees Celsius के बीच चीबात ना पैन तीस से 42 है और 0-100 degrees Celsius है यह प्रयोक्षाला तापमापी के तापपाथ्ञां की सीमा पूछ रहा है जो प्रयोक्षाला में ताप मापी होता है ना उसके ताप पाठ्थेंग की सीमा पूछ रहा है लिमिट पूछ रहा है कितनी होती है बिसीकली तो प्रयोक्षाला में ताप मापी होती है थर्मामीटर होता उसका पूछ रहा है तो इसकी हमारी 10 डिगरी से लेके कुछा है वनोमुलान का प्राकर्ति कारण क्या है दावानल तो इस बीलकोल और भीछड सुक होना है काई थिर्माद है यह में से कोई venant हो सकता है उस यह विए ने हो सकता तो वनों मोलन का तो प्राकरति लग जाती है अब देखोगे पहुत नहीं पर ऑस्टेलिया में जब हुआ था कौाला और वह जितने भी हमारे चुटे-चुटे जानवर थे वह प्रभावित हुए तो ऑस्टेलिया के जंगल में ठीक है गजाती है कभी कभी दो जाता है ऐसी हमारे देखो गी me अदर फ्रदेश के मिलेंगे जितने भी आप देखने जंग़ वहां भी जो है अपने आंप आप लगती है अपने आप लगने का पीछे रीजन है एक नाचुरल प्रॉचस है ही रीजन होता है यह तब लगती है तो दा यह क्या है कि संट्रक्षण का अर्थ किया है वह सिंपल है संट्रक्षण का अर्थ क्या हो सकता है या या तो यह रक्षण कैसा लागता है रक्षण हो सकता है सुरक्षा देना हो सकता है साहता देना हो सकता है यह में से कोई दो यह में से कोई नहीं अब एक से अधिक भी हो सक लिखने इसका मतलब है रख्षा करना सुरख्षा करना रख्षा करना सुरखषा नियंदेना थीके हैं पूष्टा है मारा उसके पूष्टा तब बहुत अच्छे पूष्टा सजीव में अनुवान्शिक गुणों का क्या है अब देखो कि ठोड़ा से मिस्प्रिंट की हो थोड़ा से सुन्वान्शिक गुणों का वाह कौन थान वाह के वाह करता है। कि से सबने पड़ा या इसको कौन करता है माइक मैं न्मान्षी ले जाना काम कॉन करता है क्या कितने गुड़े पता शैंग कुतने जोड़े होने जाए पता है ऊनवांसे गुड़ों का ही वहाँ कॉल करता है चैसे लिए हमिकिने चलिए मिलेंगे आप wusste तरह नेक्स्ट उबर्ट्टी कोश्चन में कब तक के लिए देखते रहे हैं मिशन